नमस्कार दोस्तों मैं दिगंबर कश्या नियोर्थेरिपिस्ट अगर आपको कान की कोई भी समस्या है आपको कान की समस्या कितने भी दिनों से है आपकी एज कोई भी है चाहे आपकी उम्मर 18 वर्स है चाहे आपकी उम्मर 60 वर्स है 70 वर्स है कोई भी आयू है आपकी कान की प कान से कम सुनाई देता है आपके पड़े में दिक्कत आ गई है आपके कान में कुछ लग गया है या आपको ट्रिनीटस है आपको कोई भी कान संबनित समस्या हो तो आप खुद एक छोटे से पॉइंट से कान की समस्या को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं आएए पेशन्ट को इस प्रकार से बिठाना है और कान के साइड में इस प्रकार से थोड़ा सा पॉर्टर लगाना है बहुत जादा पॉर्टर की ज़रुत नहीं है जिससे कि हमारा हाथ अराम से सिलिप हो सके इस प्रकार से और देखेंगे यह हाथ हमें सिर के ओपर रखना है जिससे सिरह लेना और count करेंगे इस परकार से 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 बार पीछे, 6 बार आगे 2, 3, 4, 5, 6 फिर इस तरह से अपने उली बनानी है V की shape में और ये गिसाई करनी है इस परकार से चारो तरफ से हमें कान की गिसाई करनी है ऐसे ही इधर इस परकार से अब अपने अंगुठे को अंगुठे का ये वाला जो भागे आगे वाला इसे हमें कान के इस होल में रखना है और उपर नीचे, उपर नीचे, उपर नीचे धीरे-धीरे से बहुत जादा प्रेशर की ज़रूत नहीं है व्यूंकि बड़ा sensitive point होता है हमारे नपून बढ़े नहों, इसका ध्यान लखे जिससे patient को लगे और आगे पीछे इस प्रकार से हमने करना है और अपने अंगुठे को इस वाले points पे इस प्रकार से घुमाना इस प्रकार से फिर ये कान की जो इसकी नोती है इसे अपने अंगुठे से अंगुठे से इस प्रकार से रब करना, घिसाई करना इस प्रकार से पांच से छे बार हमें ये काम करना है इस प्रकार से फिर ये कान को इस प्रकार से करना और अपने अंगुठे से धीरे-धीरे से ज्यादा तेर प्रेशल की ज़रूत नहीं है, बहुत हलकी है उंगली से, इस प्रिकार से मारना, पांच से छे बार, और अपने हाथ को इस प्रिकार से रखना, इस प्रिकार से रखा, दौनों कान पे, इस प्रिकार से, इस प्रिकार से, अगर आपको एक कान में दिक्कत है तो तो एक KAN में करें और दोनों में दिक्कत है तो दोनों में करें इस परकार से आपको करना है अभी आपने देखा कान के लिए छोटा सा टीटमेंट एक छोटा सा पॉइंट लेकिन पॉइंट जरूर चोटा सा है लेकिन इसके काम बहुत बड़े-बड़े हैं आपकी सालों की समस्या जो आपने के ENT को दिखाया कान के specialist डॉक्टर को दिखाया बड़े-बड़े hospital में दिखाया और आपका वो दर्द ठीक नहीं हुआ कैई बारतों डॉक्टर ऑपरेशन तक बोल देते हैं आप यह पॉइंट एक पर करके अवश्य देखें हमारे पास बहुत सारी पेशेंट ऐसी हैं जिनक कराने की सोच रहे थे operation की डेट तक ले चुके थे ना उनको को कोई कान की समस्या बची तो आप भी बिना operation के बिना महेंगे से महेंगे इलाज के बिना किसी डॉक्टर की मदद से बिना किसी दवाई के side effects से आपका कान बिल्कुर ठीक कर सकते हैं अपने आप कर सकते हैं अप बिल्द करता हूं यह वीडियो आपको अवश्य पसंद आएगी आपकी जो पुराणी से पुराणी समस्या है इस वीडियो के मात्यम से हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी अभी तक जिसने भी हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वे तुरंत ही हमारे चैनल को करें इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें